और लोकसवा चुनाव 2019 के लिए 19 मई को सात्वी और आखरी चरण का मद्दान होगा सात्वी चरण में 69 लोकसवा सीटों पर 908 में द्वारों के भागी का फैसला इवियम में कैद होगा आखरी चरण में प्रदानमंत्री की वारणसी सीट पर भी वोट डाले जाएंगे प्रियांका ने यहां पूरी ताकत जोक दी है गडवंदन प्रित्याशी-शालनी यादव के लिए अकलेश माया ने सभाएं कि है 2014 में पीएम मोदी ने जीत के बाद 84 सीट का किया था चुनाओ लोगसमा सीट गोरखपुर बीजेपी प्रत्याशी रवी किशन कॉंग्रेस प्रत्याशी मदु सुधन तिरपाथी गडबंदन प्रत्याशी राम भौल निशाद गोरखपुर सीट 2017 में उप्चुनाओ के पहले तक सीएम योगी का गड़ रही है 2017 के उप्चुनाओ में यहां गडबंदन के प्रवीन निशाद जीते थी प्रवीन निशाद ने गडबंदन को छोड़ कर बीजेपी का दामन थाम लिया है बीजेपी ने यहां भोजपुरी अभिनेता रवी किशन को प्रत्याशी बनाया है गडबंदन के राम भुवाल निशाद और कॉंग्रेस के मदुसूदन तरपाथी यहां मैदान में है लोगतवा सीट गाजिपूर बीजेपी प्रत्याशी मनोस सिन्हा बीजेपी प्रत्याशी अफजल अंसारी गाजिपूर में केंद्रिय मंत्री मनोस सिन्हा और अफजल अंसारी के बीच मुकाबला है 2014 के लोगतवा चुनाओं में मनोस सिन्हा मात्र 32,000 वोटों के साथ जीते थे व्यापक विकासकारियों के बावजूर गाजिपूर में मुकाबला जातिवादी हो चुका है लोगतवा सीट चंदौली बीजेपी प्रत्याशी महिंद्र नात पांडे एसपी प्रत्याशी संजय चोहान कॉंग्रेस प्रत्याशी शिवकन्या कुश्वाहा चंदौली में बीजेपी अध्यक्ष महिंद्र नात पांडे की राह 2014 जैसी आसान नहीं होगी एसपी ने संजय चोहान और कॉंग्रेस ने शिवकन्या कुश्वाहा पर इस बार चंदौली में दाव लगाया है बोक्तवा सीट मिर्जापूर अपना दल की अनुप्रिया पतेल एसपी प्रत्याशी राम्चर्थ निशाद कॉंग्रेस प्रत्याशी ललितेश तिर पाठी केंद्रिय मंत्री अनुप्रिया पतेल इस बार मिर्जापूर में त्रकौनीय मुकाबले में फसी है गडवन्दन ने रामचरति निशाद और कॉंग्रेस ने ललतेश तुरपाथी पर दाव लगाया है लोगसभा सीट पटना साहिब बीजेपी प्रत्याशी रविशंकर प्रसाद कॉंग्रेस प्रत्याशी शत्रुगन सिन्ह बिहार की पटना साहिब सीट पर इस बार मुकाबला बेहद रोवांचक होगा बीजेपी से सांसद रहे शत्रुगन सिन्ह इस बार कॉंग्रेस के टिकेट पर मैदान में है बीजेपी ने सीट पर कारुन मंत्री रविशंकर प्रसाद को मैदान में उतारा है शत्रुगन सिना बीजेपी के टिकेट पर दो बार पटना साहिब से सांसत रह चुके हैं लोगसवा सीट भकसर बीजेपी प्रत्याशी अशुनी चौबे आरज़ेडी प्रत्याशी जगदानंद सेंग केंद्रिय मंत्रिय अशुनी चौबे के लिए आरज़ेडी के दिगद जगदानंद सेंग करी टकर बने हुए हैं इस सीट पर यादव और गैर यादव वोटरों के बीच धुरुवी करण की राजनिती होती है लोगसवा सीट पातली पुत्र बीचेपी प्रत्याशी राम करपाल यादव आरज़ेडी प्रत्याशी मीसा भारती पातली पुत्र में मीसा भारती और बीचेपी के राम करपाल यादव की सीधी टकर है 2014 के चुनाओं में राम करपाल यादो ने मीसा को 40,000 वोटों सेहराय था लोक्तवा सीट सासा राम, बीजेपी प्रत्याशी छेदी पासवान, कॉंग्रेस प्रत्याशी मीरा कुमार सासा राम में कॉंग्रेस की मीरा कुमार और वीज़पी के छेदी पासवान आमने सामने है 2014 के चुनाओं में यहाँ छेदी पासवान ने मीरा कुमार को चुनाओं में शिकस्त दी थी विर्ण रिपॉर्ट जनतन्ती टीब